असलाम अलेकूँ उमीद करती है आप लोग सब अच्छे होंगे आप लोगों की दुआओ के वज़े से हम भी बहुत अच्छे हैं हाँ भाई हाँ हम जा रहे हैं हल्दी राम आज दिनर के लिए तो मैंने बोला क्यों ना मेरे वीवर्स के लिए एक छोटा सा ब्लॉक बना दि तो आज हमें हल्दी राम का पुरा व्यू दोंगी जो हमारे नालास उपन अभी न्यू न्यू पुला है यह उपन अभी हुआ है अब हम यहां पर बैट के डिसाइट कर रहे हैं अनम नश्रा को हल्दी राम जाकर भी पीजा खाना है और वहां पर पीजा नहीं था तो अब यहां पर डिश डिसाइट करने के लिए फिर ते अनम नश्रा ने बोला फीजा तो लोगों ने बोला बेटा रोटी पीजा मिलेगा यहां पर फीजा नहीं तो लोगों ने फिर सैंविच पे एग्री हो गए और इनके डैडी को तो जो डिस्प्ले पे दिखता है वही चाहि कोजी जाये बट मस्त है अच्छा है एक time experience के लिए अच्छा है अब यहां पर हमारा decide हो रहा है dinner जैसे कि बहुत special discussion है अब हमने decide कर लिया अब हमें जाना है second counter पर जहां पर हमको मिले कर token means order का payment करना है अब इसके लेड़ी आ गए है बाखी सब self service नहीं है बड़ इतना तो करना पड़ता है जाने से पर हम लग बैठने से पहले अब यहां पर हमने दे दिया हमारा order जो जो एश्ट्रा जो भी बोलना था अब यहां पर हमने ले लिया है token अनम नश्रा को मैंने बोला जाओ जाकर सेट पर बैठ जाओ सबके सब कांटर पर खड़े रहे किया करेंगे तो अनम नश्रा यहां पर बैठ के अपनी बाते कर रहे थे मैं भी आ गई मैं भी कब तक वहां खड़ी रहती यह आ गया हमारा कितना टेस्टे अनम नश्रा को उसको देखकर ही हसियारी थी अब यह आ गई हमारी second dish नवाबी थाल जब तक हम हमारे छोले भटोरे चट कर गये थे एक ऐस्टा भटोरा हमको मंगाना पड़ा था विकास हम चार लोग थे पिर आ गया second order था जो हमारी नवाबी थाल वो भी तेस्टी थी इसके डैडी मुझे चिला रहे वीडियो बन कर और खाना शुरू कर तो यह पहली चीज मैंने टेस्ट की है यह पनीर पनीर मसाला गाइस आप लोगों को परे मैंने सिप्र सिप्र एक चीज टेस्ट किये था अब यह देखो लोगों का अगर सेंविच मायो ची पर मैंने भी टेस्ट किया मैं उठी गई थी कॉंटर से विकास पानी के लिए पानी रूने के लिए वहाँ पर एक बोटल असी रुपे की थी मैं आई कॉर्ड राम में पानी खरीत के नहीं पीना फिर बाद में जब मैं जाकर ढूनी जब मुझे पता चला क्या आप कॉंट सब्सक्राफ भी तो फुरा से मंगाया गया था बटर नान तो मैंने वो मेरे लिए अकसर सकी ड़ेरी बटर नान मंगाते हैं किक कुछ मिक्स वेच हां टेस्टी था हर फ्लेवर टेस्टी सब्सक्राइब मज़ा आया खाके अब बाली आती है हमारी दाल मकनी की दाल मकनी भी बहुत टेश्टी थी सारी थाली na सबसे टेश्टी दाल मकनी ही थी राइस तो मैंने चखेन के नान पराठा वह सब खाकर ही पेट ही इतना फूल हो गया था फिर भी नियत पड़ी थी एक चीज के उपर जो थी बहुत खुपशुरा डिश छोले मलब कचोरी तो मैंने बुला आई गए हैं तो इसे क्यों एक स्कीट करें तो फिर मैंने लच से फटाक से एक कचोरी बी और कर दी कचोरी दिखने में तो बहुत टेस्टी थी और खाने मे में भी उससे जादा टेस्टी ती यम गाईज यम मैं तो बोलेंगी सबको एक बार रिखल दीरा जाना चाहिए बट बात यह हुई ना कि खाना इतना खा लिया था दिखने में एक एक आड़र आ रहा था अब बट खाए नहीं जा रहा था तो मैंने तो कैसे तेसे खाके हो अब हो गया मेरा बबा मैंने उड़ गई अब उसके डैडी को अब फिनिश करो अनम नश्रा तो आल्मोस्ट पहले ही छोले पूरी और सैंविज में ही वह फुल हो गयते अब हो गया हमारा खाना अब हम जा रहे हैं हैंड वाश करने और जो हमने एस्ट्रा एस्ट्रा मंगा भी इसे दिस्प्ले पर यह छोले पूरी थी डिस्प्ले यह तीनों चीज ही हमने ओर्डर की ती सैंविज एक अलग से था मलब जो दिखता है वही इनको चाही जो अच्छा दिख रहा था उन्होंने वही मंगाया था जो महां पर सबसे खास था हमने वही तीनों चीज मंग दोस्तों आपको मेरा ये हल्दी राम एक्सपीरियंस अच्छा लगा और अनम नश्र बहार आकर कि आप बोल रहते हैं इससे अच्छा बर्गर किंग या फिर केव सी चले जाए जैड़ा की चोईस थी सब्सक्राइब करते हैं तो चलते हैं दोस्तों अला हाफीस दुआओं में याद रखना फिर मिलेंगे वापीस पता है बिनिश का बड़े ब्लॉक टेंडिंगे इंशाला नेक्ट ब्लॉक बिनिश का होगा बड़े ब्लॉक प्लीज वेट एंड वाच अला हाफीस